कि भारत के मुसल्मान पत्थर फैकते हैं लेकिन भारत के टीकमगड के मुसल्मान ने राम की याद्टा में बुस्प बरसा करके स्वागत किया आपका नाम इसमाइल खान है और आप हमारे बड़े ही प्रिय हैं और हम आपको बहुत लब करते हैं कि प्रेम करते हैं तो आप हमारे इसमाइल खान हम आप से कहेंगे कि आप आज की इस शौपर आप अपने चार क्या लखने चाहिए गुरुजी नमस्कार जैशी यह आप जैसे के टीकमगड करा है वह इसके पहले भी आए तब भी हमने सौगत किया और अब आए आप भी सौग करेंगे कि लोग तो हमारे लिए कहते हैं कि हम बहुत कट्टर आजमी हैं जी नहीं गुरुजी ऐसा कुछ नहीं है संत कभी भी कोई भी संत मांत कट्टर नहीं होते हैं उनके दिल में हमेशा ही हर इंसान के लिए प्यार रहता है जो कि आपके दिल में भी है हम आपको बहुत पिनम्बर पूरवक्न नवेदन कर देन, हम गटर है, हम नाम जी के हैं जो राम की बात करते है राम के हित की बात करते हैं भारत की बात करते हैं हम उनके लिए अपने ब्राणों को सामने लखने की सामने में प्रश्च्ण आपका प्रश्चL प्रिष्णे गुरुजी हमारा यह में दो पिष्णे गुरुजी पहला क्षुlica प्रिष्णे यह कि जो समाजिक है सब लोग कहते हैं कि आप हिंदू राष्ट की बात करते हैं हिंदू राष्ट बना रहे हैं तो कहीं न गहीं मुश्लिम समाज की मन में ये रहता है क्योंकि कुछ लोगों को पता है कुछ लोगों को जादा तर पता नहीं है कि हिंदू राष्ट में मुस्लिम समाज का इस्तान क्या और कहा रहेगा गुरू जी इसमाइल खान साब आपके माध्यम से हम समूचे भारत बर्स के मुसलमानों को पहले बात ये कहना चाहते हैं जो जो भी हमारी इस वीडियो को सुनेंगे कि हमारे हिंदू राष्ट की कल्पना में भारत का मुसलमान जहां अब है वहीं रहेगा भारत हिंदू राष्ट की कल्पना में जिस परकार पागिस्तान में हिंदू रहते हैं उसी परकार भारत में मुसलमान भी रहेगी हमारे भारत हिंदू राष्ट की कल्पना में किसी भी पंथ को भारत छोड़ने की आव सकता नहीं है हिंदू राष्ट का मतलब कोई एक मजभ की बाप किसी एक धर्म की बापोती नहीं हिंदू राष्ट मतलब सनातन सनातन मतलब सब का घर प्रतेग भारत का मुसल्मान और जो यहां के वहें और आप हैं आपके माध्यम से अगर हमारी बात पहुँचे आप ये अपनी कमेंटी को ये बता दीजेगा कि हिंदू राष्ट का मतलब राजनेतिक रोटियां सेट कर कोई हमारे और तुमारे बीच में दरार भर दे तो उसको नहीं हम कह सकते हैं लेकिन हमारे हिंदू राष्ट की कलपना बहुत इसपश्ट है जिसमें किसी भी धर्म को भारत छोड़ने की आव सकता नहीं है ना हम छोड़ने देंगे हां किसी को दिक्कत है तो पास्पोर्ट दिलवा देंगे गुरू जी दूद्रा सवाद जी हमें बहुत अच्छा लगा गुरू जी किलकुल हज़े से और दिल से कि जो आप जैसे संथ अगर पूरे भारत में हो जाए तो भारत का उतार हो जाए वह इसलिए गुरू जी कि आप नहीं सोचा है कि हम कैंसर ऑस्पिटल बनाएंगे दामपल तो गुरू जी उसके लिए पहे दिल से धन्यवाद पहे दिल से बार बार धन्यवाद लेकिन गु कि आप साथ हो जोरदार ताली बजाओ आप साथ हम कोई राजनेता तो है नहीं हमारे कहने से बन जाएगा अगर ऐसा होता तो रात कोई ओर शीट में कि ब्लबाते हैं लेकिन आपकी बात पर हम जोरदार समर्थन के साथ में बाला जी से अपने इश्ट से प्रात्रा करते हैं जो हमारी तागत है कि सन्यासी बाबा और बाला जी करें बहुत जल्दी यहां पर यह खुश खबरी आप है बहुत बहुत धन्वाद आपसे फिर बात करेंगे तब तक आप अपने भावों को लेकर कि पैचे